देश का दिल कहे जाने वाले मध्य प्रदेश में इस बार भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव में जबरदस्त प्रदर्शन किया, सभी सीटें जीती हैं। हमारे साथ बात करने के लिए हैं मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला जी। शुक्ला जी, आप लोगों को पहले तो बधाई, आप लोगों ने स्वीप कर दिया विधानसभा के साथ साथ लोकसभा में भी। तो आप क्या देखते हैं, चूंकि केंद्रीय कैबिनेट का गठन होने जा रहा है, मध्य प्रदेश का स्टेक कैसे देखते हैं?
देखिए, जैसा आपने कहा कि मध्य प्रदेश में वास्तव में मध्य प्रदेश की जनता अभिनंदन के पात्र है कि एक नया इतिहास रचा है और देश को एक मैसेज दिया है कि मध्य प्रदेश की जनता मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने के लिए कितनी कमिटेड है और मोदी जी हैं जो इस देश को विकास की ऊंचाइयों पर और आर्थिक महाशक्ति भारत को विश्व गुरु बनाने का जो बहुत पुराना सपना है उसको पूरा करने की क्षमता यदि किसी में है तो Narendra Modi जी में है और इसलिए उन्हीं को समर्थन देना देश हित में है। इसलिए मध्य प्रदेश की जनता ने जो जनादेश दिया है वो अभिनंदन के पात्र है। और जहाँ तक आपने पूछा कि मध्य प्रदेश के प्रतिनिधित्व का क्या रहेगा, तो मोदी जी इतने अनुभवी हैं और इतने लंबे समय तक उन्होंने संगठन में भी काम किया है और प्रधानमंत्री के रूप में भी काम किया है, तो पूरे देश के सभी कार्यकर्ताओं को वो बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, समझते हैं और सुशासन के प्रतीक हैं वो। तो इसलिए हम सबको इस बात का भरोसा है कि वो जो भी निर्णय लेंगे वो जो सबसे बेहतर निर्णय हो सकता है वही लेंगे और मध्य प्रदेश का प्रतिनिधित्व जैसा हमेशा से रहा है वैसा रहेगा।
क्योंकि जनादेश बड़ा है तो सबकी इच्छा होगी कि वहाँ से भागीदारी भी बड़ी हो, तो आपको लगता है कि बड़ी भागीदारी होने की उम्मीद है?
पहले भी भागीदारी मध्य प्रदेश की पर्याप्त रहती थी और आगे भी भागीदारी मध्य प्रदेश की रहेगी, ये हम लोगों को भरोसा है। और बाकी जैसा मैंने कहा कि विशेषाधिकार प्रधानमंत्री जी का है और उनको सबके बारे में अच्छी तरह से जानकारी है और उनका दृष्टि बहुत ही क्लियर है, तो इसलिए हम लोग निश्चिंत हैं।
शुक्ला जी, चूँकि जो एनडीए के घटक दल हैं उन लोगों ने पहले ही कह दिया कि हम लोग बिना शर्त सरकार में शामिल हो रहे हैं और मोदी जी को हमारा समर्थन है। कल हम लोगों ने सेंट्रल हॉल में भी देखा, चाहे नीतीश कुमार हों, चाहे वो टीडीपी के लीडर हों, चाहे वो जनसेना के लीडर, सबने ये कहा कि Narendra Modi जी जो फैसला लेंगे हम लोग उन, उनके साथ हैं। लेकिन जदयू के लीडर हैं केसी त्यागी, उनका कहना है कि इंडिया गठबंधन की तरफ से नीतीश कुमार जी को प्राइम मिनिस्टर पद का ऑफर आया था, लेकिन हम लोग माने नहीं, हम लोग एनडीए के साथ हैं। इसे किस रूप में लेते हैं? क्या आपको लगता है कि कहीं अभी कुछ मन में उनके गुंजाइश चल रही है?
देखिए, नीतीश जी के मन में क्या है ये तो कल उन्होंने स्पष्ट रूप से, सार्वजनिक रूप से, न सिर्फ अपने भाषण में बल्कि अपने व्यवहार में देश की जनता को दिखाया है। और हम लोग ये उन्होंने कई बार ये कहा भी है कि अभी तक जितना भी हम लोगों ने इधर उधर विचार किया और किया, अब वो सब समाप्त। अब सिर्फ मोदी जी ही एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने काम किया है, अकेले एक नेता हैं जिसने काम किया है, ऐसा नीतीश जी ने सार्वजनिक रूप से अपने भाषण में कहा है। तो इसलिए हम लोगों को यही मान के चलना चाहिए कि कल का जो व्यवहार रहा उनका और जो स्टेटमेंट रहा वो देश को अब बिना किसी व्यवधान के मोदी जी के नेतृत्व में आगे बढ़ने में मदद करेगा। और केमिस्ट्री मोदी जी की और नीतीश जी की और तेलुगु देशम की और सारे घटक दल जो हैं वो बहुत ही पॉजिटिव दिखी सभी को। तो ये मानिए कि एनडीए की सरकार पाँच वर्षों के लिए बड़ी मजबूती के साथ बनने जा रही है।
देखिए, 240 सीटों के साथ भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ा दल है, लेकिन इंडिया गठबंधन के जो नेता हैं, चाहे वो Rahul Gandhi हों या दूसरे नेता हों, वो इसे जो है मोदी की हार के रूप में पेश कर रहे हैं कि ये मोदी की हार हो गई है, जबकि Narendra Modi सरकार बनने जा रही है, कल वो शपथ लेने जा रहे हैं, सबसे बड़ा दल भारतीय जनता पार्टी है, लेकिन फिर भी कांग्रेस के जो लीडर्स हैं कंटिन्यू इस बात का प्रचार कर रहे हैं कि मोदी तो हार गए।
देखिए, इसके अलावा उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। उनके अंदर इतनी खुशी है इस बात की कि 40-50 सीटों में सिमट जाने वाली कांग्रेस पार्टी अब लगभग 100 के करीब पहुंच गई है, 99 हो गई है, तो उनके लिए खुशी होने का पर्याप्त कारण है। लेकिन मोदी जी का कोई लाइन कम हो गई है, ये जो सोच रहे हैं तो ये सिर्फ पॉलिटिकल एक लोगों को दिखाने की कोशिश वो कर रहे हैं, जिससे कि उनकी राजनीति जीवित रहे और वो पाँच साल अपना ठीक प्रकार से अपने कार्यकर्ताओं का जोश खरोश और मनोबल बढ़ाए बनाए रखें, इसके लिए उनका अपना ये व्यवहार है। लेकिन जहाँ तक मोदी जी की सरकार बनने का है तो उसमें कोई शंका है नहीं, मजबूती से पाँच साल चलने का है उसमें भी किसी को कोई डाउट नहीं है। और जैसा नीतीश जी ने एक बात बहुत अच्छी कही है कि अभी इस बार वो लोग कुछ इधर उधर सीटें जीत गए हैं, लेकिन अगली बार मोदी जी के पाँच वर्षों के कार्यों का जब जो पिछले दस वर्षों से चालू हुआ है, जब वो कंप्लीशन पे आएगा तो यदि इधर उधर कहीं कुछ वो जीत भी गए होंगे, अगली बार सब हार जाएंगे। तो वो बहुत सही बात उन्होंने कही है कि कोई काम आप कर रहे हो, अभी आपने देश की अर्थव्यवस्था को ग्यारहवें से पाँचवें में पहुंचाया, अब इन पाँच वर्षों में आप उसको तीसरे में पहुंचाएंगे तो हम आर्थिक रूप से इतने मजबूत होंगे कि बहुत सारा काम कर पाएंगे।
मतलब इस कार्यकाल के बाद तस्वीर कुछ अलग हो।
हाँ, तो जब वो काम कंप्लीट होगा तो आप देखिएगा कि फिर प्रचंड वोटों से, क्योंकि इस बार जहाँ लोगों ने मोदी जी को नहीं दिया, बहुत लोगों ने तो ये मान के चल रहे थे कि मोदी जी तो बन ही रहे हैं, लोकल इश्यूज़ को लेके उन्होंने MP को हरा दिया।
लेकिन वो पछता रहे हैं कि अरे ये तो थोड़ा चूक हो गई। आपको ध्यान होगा एक बार गुजरात का चुनाव हुआ था, उसमें सात आठ सीटों का ही अंतर रह गया था भाजपा और कांग्रेस का,
99 पे रह गई थी।
99 पे bjp. लेकिन उसके बाद जब चुनाव हुए तो फिर वो तीन चौथाई बहुमत के साथ सरकारें बने।
पचास प्लस सीटें।
हाँ, तो कांग्रेस एक बार नज़दीक पहुंची, लेकिन फिर लोगों को रियलाइज़ हुआ कि ये क्या हो जाता है, यदि ऐसा गड़बड़ हो जाती तो बहुत चूक हो जाती, तो फिर आगे से लोग सतर्क हो गए। तो वही स्थिति देश में भी बनेगी। ये लोएस्ट है,
इससे नीचे मतलब नहीं जाएंगे।
इससे नीचे जाना नहीं है। और लोगों को रियलाइज़ हो रहा है। आप सोशल मीडिया में देख, कई लोग आम आदमी में, हम लोग मध्य प्रदेश में उनतीस से उनतीस सीटें आई हैं, दूसरे राज्य के लोग हम लोगों को बधाई दे रहे हैं और कह रहे साहब आप लोगों ने तो बहुत अच्छा काम कर दिया। इसका मतलब उनके राज्य में जो कमी रह गई थी वो रियलाइज़ कर रहे हैं और जहाँ जिस राज्य में कमी नहीं रह गई उनको बधाई दे रहे हैं, धन्यवाद दे रहे हैं कि आप लोगों ने देश हित में बहुत बड़ा काम कर दिया।
तो कमी कहाँ रह गई थी? कैसे कमी रह गई इतनी जो सीटें कम हुई?
अब उसकी समीक्षा होगी, क्योंकि यूपी की राजनीति समीकरणों के आधार पर चलती है और उस समीकरण पे कहीं ना कहीं लोगों को भ्रमित करने का भी काम किया गया। जैसे हम 400 पार की बात करते रहे तो इन लोगों ये भ्रमित करते रहे कि संविधान बदल देंगे, तो उससे भ्रमित करने वाली जो टीम जहाँ ज़्यादा एक्टिव थी वो थोड़ा सफल हो गई। हमारे यहाँ मध्य प्रदेश में भ्रमित करने की कोशिश की गई, लेकिन भ्रमित करने वाली टीम उतनी थी नहीं, क्योंकि कांग्रेस के बहुत से नेता हमारी पार्टी में आ गए थे, तो कांग्रेस तो वैसे ही डिमोरलाइज थी।
लेकिन दो राज्य हरियाणा और महाराष्ट्र, इन दोनों राज्यों में आपका बड़ा नुकसान हुआ, मतलब एनडीए का बड़ा नुकसान हुआ, और दोनों राज्यों में आने वाले समय में बहुत नज़दीक में विधानसभा चुनाव है, तो क्या आपको लगता है कि इसका असर विधानसभा चुनाव में पड़ेगा?
देखिए, विधानसभा लोकसभा चुनाव बिल्कुल अलग-अलग होता है। विधानसभा के चुनावों में मुझे लगता है कि लोकसभा में लोग ये समझ रहे हैं कि यहाँ कमी हो गई है। और महाराष्ट्र का जहाँ तक सवाल है तो वहाँ पर शिवसेना और एनसीपी में ही दो-दो गुट हो गए, तो आपस में ही बहुत पॉलिटिक्स थोड़ा मैस हो गई वहाँ की। और अब विधानसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को जैसा पिछले चुनाव में स्ट्राइक रेट यदि आप देखेंगे तो देवेंद्र फडणवीस जी जब चीफ मिनिस्टर थे तो उस समय जितनी सीटों पे हम लोग लड़े थे वो स्ट्राइक रेट उसके पहले के चुनाव से बेहतर था। अब वो बात अलग है कि उद्धव ठाकरे जी हमारे गठबंधन के साथ लड़े और भाजपा के समर्थन से उनकी सीटें आई और फिर बाद में बिल्कुल ही उन्होंने रुख बदल दिया और फिर वो कांग्रेस और एनसीपी के साथ मुख्यमंत्री बन गए। तो उस वो जो उन्होंने ब्लंडर किया उसके कारण उनकी पार्टी टूटी कि भाई आप तो पिताजी तो बाल ठाकरे जी तो कांग्रेस के खिलाफ एक बार उनका बयान था कि यदि कांग्रेस के साथ कभी जाने की नौबत आएगी तो उधर न जाके अपनी पार्टी पर के दफ्तर में ताला लगा देंगे। ये बाल ठाकरे जी का बयान होता था और आपने उन्हीं के साथ किया, तो इमेच्योर स्टेप जो जो उन्होंने की उसका ही परिणाम हुआ कि शिवसेना
मतलब पॉलिटिक्स
स्प्लिट हो गई। तो एक गलत स्टेप राजनीति में, अटल बिहारी वाजपेयी जी कहते थे कि राजनीति का राज बहुत फिसलन भरा है, एक एक कदम बहुत संभाल के और सोच विचार के रखना पड़ता है, नहीं तो गिरने का खतरा रहता है। तो ये इस इनके व्यवहार से वो चीज़ हुई और उनकी पार्टी पूरी तरह से दो टुकड़ों में हो गई। अब दस सीट उनकी आई है और छः सीट एकनाथ शिंदे जी की आई है।
एक अंतिम सवाल, आपको लगता है कि आने वाले समय में एनडीए का कुनबा बढ़ेगा, कुछ और दल भी एनडीए में शामिल हो सकते हैं, आ सकते हैं? आपको ऐसा कुछ अंदेशा लग रहा है या ऐसा कुछ महसूस हो रहा है? क्योंकि राजनीति में लंबे समय से आप भी बहुत माहिर खिलाड़ी हैं।
बिल्कुल बढ़ेगा, क्योंकि इंडिया गठबंधन में जो लोग हैं वो लोग ने देख लिया कि मोदी जी को रोकने के लिए हम लोग आए थे और मोदी जी तो रुके नहीं। दो सौ बानवे, अब गठबंधन की जितनी भी सरकारें रही हैं हिंदुस्तान के इतिहास में, उसमें सिंगल लार्जेस्ट पार्टी अटल जी के समय पे भी एक सौ बयासी, एक सौ बयासी सीटें आई और प्रधानमंत्री बने। फिर नरसिंहा राव बने 232 सीटें, फिर मनमोहन सिंह तो 145 और 140 इस प्रकार की सीटें लाके और 10 साल प्रधानमंत्री रहे आए। तो मोदी जी तो 240 सीटें, सबसे ज़्यादा सीटें लेके और गठबंधन की सरकार के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। तो अन्य दल जो इस आशा में जुटे थे इंडिया में कि इधर कुछ पोटेंशियल है या स्कोप है या कोई गुंजाइश है, उन्होंने देख लिया। तो इसलिए अब वो अपने अपने पार्टी के विकास के लिए और अपने अपने राज्यों के जो जनता से कमिटमेंट करके आए हैं उसके वादों को पूरा करने के लिए वो एनडीए के संपर्क में आएंगे और एनडीए का कुनबा और बढ़ेगा।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। राजेंद्र शुक्ला जी हैं, मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री। साफ मानना है कि एनडीए का कुनबा आने वाले दिनों में और बढ़ेगा। कैमरामैन निखिल के साथ नीरज पांडे, ABP NEWS, दिल्ली।